हेलो नमस्कार दोस्तों, चौदह March दो हज़ार अठारह की the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम द हिंदू के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हैं वो डिस्कस करेंगे। तो चलिए हमारे डिस्कशन है वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो आर्टिकल आया हुआ है इंडिया और फ्रांस के रिलेशन के बारे में, कल भी हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था और उसी में आज जो कुछ नए पॉइंट है उनको हम यहाँ पे ऐड करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। जी एस टू के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, इंडिया के फॉरेन कंट्री के साथ जो रिलेशन है वहाँ पे इस पॉइंट आर्टिकल का आप यूज़ है वो कर सकते हो। तो देखते हैं आर्टिकल में सबसे पहले क्या बताया है। कंटेक्स्ट वही है कि देखो अभी फ्रांस फ्रांस के जो प्रधानमंत्री थे वो इंडिया विजिट पे आए थे, तो उसी यात्रा के बारे में डिस्कस किया गया जो पॉइंट्स वगैरह हैं वो सारे। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे बात आती है कि इंडिया और फ्रांस के रिलेशन। तो इंडिया और फ्रांस के जो रिलेशन है वो स्टार्टिंग से काफ़ी अच्छे रही हैं। मतलब शुरुआत की जाती है नाइनटीन फिफ्टी के दशक से कि उन्नीस सौ पचास के दशक मतलब जब इंडिया आज़ाद हुआ था उसी टाइम पे जो रिलेशन है वो काफ़ी अच्छे रहे हैं। उसी टाइम स्टार्टिंग से काफ़ी सपोर्ट किया है और अब जो रिलेशन है वो तो और भी ज़्यादा बढ़ते गए हैं। और जो स्ट्रेटेजिक जो पार्टनरशिप है वो साइन की गई थी नाइनटीन नाइन्टी एट में। देखो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का मतलब होता है कि रणनीतिक साझेदारी, मतलब कि किसी स्पेशल एरिया पर ज़्यादा ढंग से फोकस देते हुए। जैसे एक तो होता है नॉर्मल रिलेशन चल रहे हैं और एक है कि भाई स्पेशल ध्यान देते हुए किसी स्पेशल काम को करते हुए आप आगे कंटिन्यूस बढ़ रहे हो उस चीज़ पे। जैसे कि डिफेंस सेक्टर में दोनों काफ़ी मिलकर एक साथ आ रहे हैं आज के टाइम पे। देखा जाए तो स्पेस के सेक्टर में भी काफ़ी आगे आ रहे हैं। इसरो जो बनाया गया था वो काफ़ी इसरो की इसरो को बनाने में काफ़ी हेल्प की थी फ्रांस ने। इसी के साथ ही टेररिज्म के मुद्दे पर दोनों कंट्रीज साथ आ रही हैं। एजुकेशन के मुद्दे पे आप देख सकते हो कि इंडिया के स्टूडेंट हैं वो फॉरेन एजुकेशन के लिए फ्रांस से वहाँ जाते हैं। इसके साथ ही research and research and development है वहाँ पे भी दोनों कंट्रीज के बीच में कोलैबोरेशन बढ़ रहा है। क्लाइमेट चेंज के मुद्दे पे भी दोनों कंट्रीज साथ हैं। और देखा जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि फ्रांस है वो पी फाइव कंट्रीज़ का P five countries P five जो कंट्रीज़ हैं उनका एक पार्ट है, मतलब पी फाइव कंट्रीज़ में एक फ्रांस भी शामिल है। और फ्रांस आपको पता है कि इंडिया को हमेशा सपोर्ट करता रहा है। यूनाइटेड नेशन में जैसे सिक्योरिटी काउंसिल में स्थायी सीट की बात हो या फिर जब कोई वीटो वगैरह आता है तो भी इंडिया को सपोर्ट है कर रहा होता है। तो वो बहुत सारी बातें यहाँ पे सामने आ जाती हैं। इसके बाद में बात आती है कि कल्चरल रिलेशन देखा जाए तो भी वो भी इंडिया के साथ लगातार बढ़ते आ रहे हैं। और इकोनॉमिक देखा जाए तो ट्रेड भी अभी हमारा दोनों कंट्रीज के बीच में वो लगता लगातार बढ़ता जा रहा है। और अभी रिसेंटली जो नॉलेज जो चौदहवां नॉलेज सबमिट हुआ था उस नॉलेज सबमिट के दौरान कुछ एम ओ यूज़ भी साइन हुए थे इंडिया और फ्रांस के बीच में, तो उनमें भी काफ़ी ज़्यादा तरक्की है वो देखने को मिली है। मतलब ऑल ओवर यहाँ पे डिस्कस ये की गई है कि इंडिया और फ्रांस के रिलेशन है वो लगातार इंप्रूव होते जा रहे हैं। देखो हमें एग्जाम में जब भी आंसर अटैम्प्ट करना है, जैसे कि मेनली फ्रांस रिलेशन के बारे में कुछ आर्टिकल आता है तो तो वहाँ पे हमें ये नहीं कि हम एक ही डायमेंशन पे सारे पॉइंट्स लिखते रहे, हमें अलग अलग डायमेंशन यूज़ करनी है। जैसे कि डिफेंस डिफेंस के जो सेक्टर वो हमने यूज़ कर लिया, इकोनॉमिक रिलेशंस को हमने यूज़ कर लिया, इसके साथ कल्चरल रिलेशन है उनको हमने यूज़ किया, इसके साथ ही एजुकेशन वगैरह है उस सेक्टर को हमने आगे यूज़ किया। तो इस तरीके से जो जो डायमेंशन हो सकती है उन सारे डायमेंशन को हम यहाँ पे यूज़ करते हुए चलना है। ऐसा नहीं है कि हम एक ही डायमेंशन को पकड़ लें, जैसे कि ट्रेड पकड़ लिया तो हम ट्रेड ही ट्रेड के बारे में डिस्क्रिप्शन है वो देते जा रहे हैं। हमें सारी तरह के जो भी अप्रोच है उन सब के बारे में एक तरह से बैलेंस अप्रोच है वो लेके चलनी होती है। तो अभी यहाँ पे डिस्कस किया जाता है कि इंडिया और फ्रांस के बीच में एक्सरसाइज होती है, वो होती है वरुण एक्सरसाइज। तो अब आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि भाई वरुण एक्सरसाइज है वो कौन सी एक्सरसाइज है, नेवल एक्सरसाइज है या मिलिट्री एक्सरसाइज है क्या, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। एक बार तो चलो सबसे पहले थोड़ा फ्रांस का मैप देखते हैं। यहाँ पे थोड़ी वो चीज़ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बार बार एक दो पॉइंट यहाँ पे आएंगे। ये है मेनली फ्रांस की लोकेशन, आप देख सकते हो यूरोप के अंदर।
यहाँ पे। और फ्रांस और जो देख सकते हो कि यू के है उसको इंग्लिश चैनल या डोवर जल संधि है वो अलग करती है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नॉर्थ अटलांटिक ओशन है उसको फेस करता है यहाँ पे, और यहाँ पे मेडिटेरियन सी को भी फ्रांस है वो फेस करता है। कैपिटल पेरिस यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे साउथ में वो स्पेन है, और स्पेन का यहाँ एक जो प्रांत है जो हिस्सा है उसको बोलते हैं कैटालोनिया, जिसमें कि जनमत संग्रह का रेफरेंडम की बात हुई थी और उसमें काफ़ी विद्रोह वगैरह भी किया गया था। कि यहाँ पे पुर्तगाल की लोकेशन है, और यहाँ पे इटली देख सकते हो, यहाँ पे स्विट्जरलैंड, और यहाँ पे जर्मनी हो गया, यहाँ पे ये बेल्जियम हो गया, और यहाँ पे लुक्सेमबर्ग हो गया। तो ये मेरे बेसिक लोकेशन हमने देख लिया फ्रांस की कहाँ पे है। आगे देखो फ्रांस के जो ओवरसीज टेरिटरी में, मतलब देखो फ्रांस आपको पता है कि जिस तरीके से ब्रिटेन था उसने अपनी कॉलोनी बना रखी थी पहले के टाइम पे नाइनटीन फिफ्टी के दशक तक, तो उसी तरीके से फ्रांस था उसने भी कॉलोनी बना रखी थी अपनी। तो आज भी फ्रांस की छोटी छोटी कॉलोनी है उन पर एक्चुअली फ्रांस का अधिकार है। जैसे कि इंडियन ओशन में देखा जाए तो रीयूनियन आइलैंड के बारे में हमने कल भी डिस्कस किया था कि इंडियन ओशन में फ्रांस की टेरिटरी है, इसीलिए जो फ्रांस है उसके इंडियन इंडियन ओशन में काफ़ी इंटरेस्ट है वो सर होते हैं, और इसीलिए इंडिया के साथ फ्रांस है वो यहाँ पे मिला जुला असर है, या मिला इंडिया के साथ फ्रांस है वो मिलजुल के साथ आता है। इसके साथ ही बाद में और देखा जाए तो इंडियन ओशन में वो है मेटो है यहाँ पे, तो छोटे छोटे आप देख सकते हो आइलैंड काफ़ी जगह पे हैं फैले हुए हैं, वहाँ पे फ्रांस की टेरिटरी है, फ्रांस का अधिकार है वो है। अब यहाँ पे फिर राइटर में राइटर ये बता रहे हैं कि देखो जो क्लाइमेट चेंज के मुद्दे पे ट्रम्प है उन्होंने तो मना कर दिया था, पर फिर भी देखा जाए तो फ्रांस वो लगातार इसी तरफ आगे अग्रसर है वो बढ़ रहा है। और देखा जाए तो जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है उसमें भी काफ़ी बड़ा योगदान निभाया फ्रांस ने, रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में भी काफ़ी सारे एग्रीमेंट वगैरह साइन हुए हैं। और इसी के साथ बात की जाए तो फ्रांस की जो ओवरसीज टेरिटरी है जो भी हमने डिस्कस किया रीयूनियन आयरलैंड्स, इसकी वजह से फ्रांस और इंडिया को मेनली एक सपोर्ट भी करता है, ये भी एक अहम रीज़न है। और इसी वजह से फ्रांस को भी डर रहता है कि भाई चाइना के इस एरिया में दबदबा वो कम होना चाहिए, ऐसा नहीं हो कि चाइना का दबदबा इस एरिया में बढ़ता जाए, क्योंकि वो चाइना वो इंडिया के लिए भी अच्छी बात नहीं है अगर चाइना का दबदबा बढ़ रहा है तो, और ना ही वो फ्रांस के लिए अच्छी बात है, इसीलिए दोनों कंट्री साथ हैं। इसके बाद में बात ये आती है कि देखो जो एजुकेशन है इस सेक्टर में भी हमें कहीं ना कहीं हायर एजुकेशन में काफ़ी फ़ायदा मिला है, हमारे स्टूडेंट्स वहाँ पे जाते हैं, टूरिज्म सेक्टर में काफ़ी अहम रोल है वो निभाया गया। तो मैंने ये जो कुछ पॉइंट्स है वो डिस्कस किए गए हैं, तो हम हम हमने उन सारे पॉइंट्स को यहाँ पे कवर करने की पूरी पूरी कोशिश है वो की है। अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो आया हेल्थ सेक्टर के बारे में। हेल्थ सेक्टर और प्राइवेट जो सेक्टर है उन दोनों के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया है। देखो आर्टिकल में कंटेक्स्ट ये है कि हमारे देश में जो हेल्थ का एरिया ना, मतलब मेडिकल एरिया, इसके अंतर्गत देखा जाए तो आज के टाइम पे प्राइवेट सेक्टर में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ते जा रहे हैं। गवर्नमेंट है वो हेल्थ सेक्टर पर इतना फोकस नहीं कर रही है, प्राइवेट सेक्टर वो हेल्थ सेक्टर में अपना प्रॉपर मुनाफा वो बनाते जा रहा है। अब यहाँ पे राइटर सबसे बड़ा क्वेश्चन ये उठा रहे हैं कि भाई जो प्राइवेट सेक्टर हेल्थ केयर में बढ़ रहा है ना वो अच्छी बात नहीं है। अच्छी बात इसलिए नहीं है कि देखो हेल्थ सेक्टर हमेशा एक मेथड पे काम करता है, Sorry private sector private sector इसी मेथड पे काम करता है कि उनको जितना ज़्यादा प्रॉफिट होगा वो उसी तरीके से काम करेंगे। अगर जहाँ उनको लगा कि यहाँ प्रॉफिट नहीं हो रहा है वो काम करना बंद कर देंगे। तो आप खुद देख सकते हो कि अगर इस कॉन्सेप्ट पे अगर वो चलते रहे तो हमारे देश के लिए अच्छी बात नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट को तो कुछ जगह ऐसी जगह खर्च करना होता है जहाँ पे भाई गवर्नमेंट को प्रॉफिट नहीं होता, बट फिर भी गवर्नमेंट इन्वेस्ट वो करती है, क्योंकि गवर्नमेंट है वो जनता के प्रति अकाउंटेबल होती है। प्राइवेट कंपनी क्या है वो भी अपने प्रॉफिट पर काम करते हैं, इसलिए उनका जो कॉन्सेप्ट होता है कॉन्सेप्ट होता है वो अलग होता है। तो यहाँ पे राइटर ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई जो पब्लिक सेक्टर जो यूनिट है ना उनको उनकी जो लिमिट है, उनका जो दायरा है ना वो आगे बढ़ाना होगा, गवर्नमेंट को एक्सपेंड करना होगा, और उनका जो रोल है हेल्थ सेक्टर में उसको आगे लेके आना होगा।
क्योंकि अभी हमारे देश में देखा जाए तो दो मेन दो मेन बड़ी कंपनीज हैं जो कि हेल्थ हेल्थ सेक्टर में मेडिसिन बनाते हैं। एक तो है नाटको और एक है सिप्ला। ये दोनों ही प्राइवेट कंपनी है और ये दोनों ही मान ड्रग्स जो के जो सॉरी कैंसर के जो ड्रग्स मेडिसिन है वो बनाती हैं काफ़ी भारी मात्रा में, और ये दोनों काफ़ी बड़ी कंपनी है इंडिया की। बट यहाँ पर राइटर ये कह रहे हैं कि इन दोनों कंपनियों ने अगर एक एक तरीके से देखा जाए तो अपनी मोनोपोली बना रखी है इस वाले एरिया में। बट अगर case in case of future अगर ऐसा हो गया कि इन कंपनियों को मुनाफा होना मतलब मुनाफा कम होने लगा तो ये कंपनियाँ इस क्षेत्र में काम करना बंद कर देंगी और फिर इंडिया के लिए गंभीर समस्या वो बन सकती है। मतलब यहाँ पर राइटर ये कहने की कोशिश करें कि भाई गवर्नमेंट को आना होगा। जिस तरीके से आप देखो छोटा सा एग्जांपल समझते हो कई बार कैसे से दूर दराज के एरियाज होते हैं जहाँ पे आप देख सकते हो कि मोबाइल के टावर नहीं होते हैं प्राइवेट कंपनियों के, बट फिर भी वहाँ पे गवर्नमेंट के बी एस एन एल वगैरह के नेटवर्क ऐसे आते हैं। चाहे उन आप देखो तो हिमालय का जो डिफिकल्ट एरिया है वहाँ पे देख सकते हो, चाहे उत्तराखंड में देख सकते हो या फिर हिमाचल प्रदेश में, या फिर काफ़ी कहीं और भी कि जहाँ पे और प्राइवेट कंपनियों के नेटवर्क नहीं होते हैं उस कंडीशन में भी वहाँ पे गवर्नमेंट को अपने टावर वो लगाने होते हैं। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट का काम ही होता है कि भाई जनता की भलाई करनी है, तो गवर्नमेंट को जनता के लिए काम करना होता है। गवर्नमेंट प्रॉफिट के मेथड पे काम नहीं करती है कि भाई यहाँ प्रॉफिट नहीं हो रहा है तो वो काम नहीं करेगी। तो इसीलिए राइटर करने के बाद यहाँ पे बता रहे हैं कि भाई सोशल वर्क करने के लिए पब्लिक सेक्टर यूनिट को ही आना होगा, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर काम नहीं कर सकता। और देखा जाए तो फार्मेसी जो सेक्टर है ना इंडिया का, वो काफ़ी बड़ा सेक्टर है। इंडिया में आज के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा ये सेक्टर ग्रो कर रहा है, तो उसके लिए काफ़ी अहम हो जाता है कि इंडियन जो घरेलू इंडस्ट्रीज है मतलब डोमेस्टिक गवर्नमेंट की इंडस्ट्री है उनका आगे आना होगा। क्योंकि देखो जो जेनरिक मेडिसिन है वो इंडिया में काफ़ी भारी मात्रा में बनाई जाती हैं। जेनरिक मेडिसिन वो मेडिसिन होती हैं जो मेनली जो नॉर्मल जो जो काफ़ी कॉस्टली जो मेडिसिन होती है ना उनके जो सॉल्ट होते हैं वो सेम होते हैं, बस केवल उनमें जो कॉस्ट है वो काफ़ी कम कर दी जाती है। कॉस्ट कम इस तरीके से की जाती है, देखो जो मेन मेडिसिन होती है उसका मेथड ये होता है कि उसके लिए लाइसेंस वगैरह लेना होता है, फिर रिसर्च वगैरह काफ़ी कुछ खर्चा वो ऐड कर दिया जाता है उसमें। और जो प्राइवेट कंपनियां जो भी होते हैं वो अपना जो भी प्रॉफिट वगैरह वो सब उसमें इंक्लूड कर देते हैं। बट जेनरिक मेडिसिन में क्या होता है, सिर्फ बेसिक सा जो साल्ट है, जो साल्ट उसमें यूज़ किया गया है उसी साल्ट को यूज़ किया जाता है और एक दो जो एक्स्ट्रा जो मॉलिक्यूल्स हैं उनको ऐड कर लिया जाता है और फिर जो मेडिसिन है वो बनाई जाती है। तो मतलब ये मेडिसिन जेनरिक जो मेडिसिन होती हैं वो काफ़ी इफेक्टिव होती हैं, ऐसी बात नहीं कि इफेक्टिव नहीं होती हैं, बट ये कॉस्ट होती है इनकी बहुत कम होती है। अब देखो हमारे देश में मैक्सिमम लोग गरीब हैं, तो जो गरीब लोग हैं उनको भी तो मेडिसिन चाहिए होती है। अब ये तो है ना कि सारे जो गरीब लोग हैं वो केवल जो ब्रांडेड मेडिसिन है वो यूज़ कर सकते हैं। तो इसीलिए गवर्नमेंट ने जेनरिक मेडिसिन की तरफ ज़्यादा फोकस करी है और इंडिया भी इस सेक्टर में बहुत आगे बढ़ रहा है। बट राइटर बता रहे हैं कि जेनरिक मेडिसिन में भी प्राइवेट सेक्टर है वही आगे जा रहा है, गवर्नमेंट अपना ध्यान है वो नहीं कर रही है। इसके बाद में बात ये आती है, ये वो आती है एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंटीग्रेटेड के बारे में। जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंटीग्रेट्स हैं सॉरी इंग्रेडिएंट्स हैं, इनकी बात ये होती है, ये क्या होते हैं पहले तो ये देखते हैं। ये ए पी आई है, इनका मतलब ये होता है कि देखो जो भी कोई मेडिसिन बनाते हो बनानी होती है तो हमें उसके लिए रॉ मटेरियल चाहिए होता है। कुछ साल्ट उसके लिए इंपॉर्टेंट या कॉमन होते हैं, वो साल्ट इंडिया क्या करता है, चाइना से इंपोर्ट करता है भारी मात्रा में, वो साल्ट इंडिया में प्रोड्यूस नहीं किए जाते। तो यहाँ पर राइटर एक बात तो ये कहते हैं कि भाई जो ए पी आई जो मेडिसिन जो ये साल्ट्स हैं जिनकी वजह से मेडिसिन बनाई जाती है, इन साल्ट को एक्चुअली इंडिया को खुद को प्रमोट करना चाहिए, खुद को बनाना चाहिए इन इंग्रीडियंट्स को, ताकि इंडिया चाइना के ऊपर डिपेंड ना रहे। क्योंकि इन केस हो सकता है कि चाइना है वो इस चीज़ को इम्पोर्ट करना बंद कर दे इंडिया के लिए, तो इंडिया को काफ़ी नुकसान है उठाना पड़ सकता है। तो इंडिया को अपने आप के अपना जो सिक्योरिटी वो सुनिश्चित करनी है इस मामले में, कहीं ऐसा नहीं हो कि भाई इंडिया पूरा चाइना पे डिपेंड हो जाए। क्योंकि चाइना देखो आपको पता है कि उसका कोई भरोसा नहीं, उस चाइना का भरोसा करना काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि वो उस पर कोई भी कंट्री भरोसा नहीं कर सकती, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ अपनी विस्तारवादी नीति, अपने प्रॉफिट को देखते हैं, अपने इंटरेस्ट को ही सर्व करते हैं, उसके अलावा किसी और चीज़ पर फोकस है वो नहीं करते हैं। इसके बाद में बात ये आती है कि देखो इंडिया को एक तो खुद को सेल्फ सस्टेन वो होना होगा और इसी के साथ मेक इन इंडिया जो कार्यक्रम प्रोजेक्ट है इसको गवर्नमेंट को आगे लेके आना होगा, तभी जो इस हेल्थ सेक्टर में या जो फार्मास्यूटिकल सेक्टर है इसमें गवर्नमेंट की इंडस्ट्री है वो आगे जा सकती है। अब देखते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो forest Fire के बारे में है, जो कि इन्वायरमेंट के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस आर्टिकल के बारे में देख लें, जी एस थ्री में भी इसके पॉइंट हैं वो यूज़ हो सकते हैं। कंटेक्स्ट ये है कि तमिलनाडु के जो फॉरेस्ट हैं उनमें फायर लग गई थी उसके बाद के बारे में। अब देखो राइटर यहाँ पे ये बता रहे हैं कि ऐसी बात नहीं कि पहली बार इंडिया में आग लगी है फॉरेस्ट में, काफ़ी बार आग लगी है। हमने लास्ट ईयर भी लास्ट ईयर भी देखा था किस तरीके से उत्तराखंड में आग लगी थी, भारी मात्रा में नुकसान है वो हुआ था। तो मतलब आग देखा जाए तो दिन पर दिन आज के टाइम पर बढ़ती जा रही है। आग लगने के क्या क्या रीजन्स होते हैं? देखो मेनली दो रीजन होते हैं, एक तो नेचुरल होता है और एक होता है मैन मेड। बट आज के टाइम पे जो आग लग रही है उनमें अस्सी परसेंट जो रीजन्स हैं वो होते हैं मैन मेड। नेचुरल रीजन्स तो काफ़ी कम होते हैं। नेचुरल रीजन्स वो होते हैं जैसे कई बार क्या होता है कि जो गर्मियों का मौसम जो ही स्टार्ट होता है तो उस टाइम पे क्या पत्ते वगैरह ये जो सूख जाते हैं, जैसे बांस के पेड़ वगैरह वो भी सूखने लग जाते हैं। तो उस कंडीशन में जब हवा वगैरह चलती है, तूफान वगैरह आता है, तो उनमें आपस में घर्षण की वजह से आग लग जाती है। वो तो होता है कि नेचुरल रीजन। इसके अलावा जो मैन मेड रीजन है उसमें काफ़ी सारे होते हैं। मैन मेड रीजन्स में जैसे कि कोई भी आदमी जा रहा है जंगल से, अगर वो सिगरेट वगैरह पी रहा है तो उसने आग लगा दी, या फिर कोई भी जंगल में कैंप वगैरह कोई टूरिस्ट वगैरह गए और उन्होंने आग जलती हुई आग छोड़ दी, मतलब बहुत से रीजन्स होते हैं। और इवन कई बार तो ऐसा देखा जाता है कि जो कुछ फॉरेस्ट वाले एरिया होते हैं वहाँ पे क्या करते हैं, जो कुछ ये जो कुछ लोग जो स्मगलिंग वगैरह करते हैं या करते हैं कि पेड़ वगैरह को काट लेते हैं और फिर वो एरिया जब खाली हो जाता है तो उसको आग लगा देते हैं ताकि गवर्नमेंट को पता ना चले कि भाई यहाँ पे पेड़ वगैरह काटे गए थे। फिर बोल देते हैं कि सर ये पेड़ पौधे तो, तो आग आग के वगैरह आग के थ्रू है वो जल गए थे। तो इस तरीके से इलीगल काम है उनके लिए भी इनका यूज़ है कई बार होता है। और कई बार कुछ जो फार्मर्स आदिवासी लोग हैं वो लकड़ियाँ इकट्ठी करने के लिए ताकि आग वाग लग जाएगी तो जो जो छोटी मोटी लकड़ियाँ हैं वो उनको थोड़ी बहुत मिल जाएंगी, तो इसके भी कुछ बेनिफिट्स वगैरह को देखते हुए आग वगैरह वो लगा दी जाती है। अब देखो आग लगने से काफ़ी कुछ नुकसान होता है। सबसे पहली बात तो देखा जाए तो एक तो सोइल की जो क्वालिटी है, फर्टिलिटी है, उसको नुकसान होता है। ऊपर एक लेयर सी बन जाती है जिसकी वजह से सोइल की जो नई क्वालिटी जो ऊपर की परत है वो पूरी खत्म हो जाती है। और आपको पता है कि सोइल में जो न्यूट्रिशंस वगैरह होते हैं वो सोइल की ऊपरी लेयर में ही होते हैं, तो उससे क्या है कि सोइल की क्वालिटी खराब होगी, तो जिससे नेक्स्ट टाइम पे पेड़ पौधे वहाँ पर ढंग से नहीं हो पाएंगे। इसके साथ ही देखा जाए तो हमारी इन्वायरमेंट पर बहुत बड़ा नुकसान होता है, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि दो या चार पेड़ पौधे जलते हैं, बहुत भारी मात्रा में पेड़ पौधों का नुकसान है वो होता है। और सबसे बड़ी बात यह आती है कि वो आती है वाइल्ड लाइफ डाइवर्सिटी की। वाइल्ड लाइफ डाइवर्सिटी है उस पर बहुत बड़ा गंभीर प्रभाव वो पड़ता है। काफ़ी एनिमल्स के जाने जाती हैं और काफ़ी प्लांट्स हैं उनकी स्पीसीज भी खत्म है वो हो जाती हैं। क्योंकि कई बार जो कुछ पेड़ पौधे होते हैं वो किसी रेयर किसी पर्टिकुलर एंडेमिक एरिया में ही पाए जाते हैं। अगर उस एरिया में आग लगे तो ऑब्वियसली वो पेड़ पौधे खत्म हो जाएंगे, तो उससे क्या किया उनकी जो उनकी डाइवर्सिटी है वो भी खत्म हो जाती है। तो ये काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं, उनका सामना करना पड़ता है। इसके बाद में राइटर ये कह रहे हैं कि देखो इस क्षेत्र में इसरो को काफ़ी स्टेप उठाने होंगे और जो रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है उनका यूज़ करना होगा और एक तरीके से हमें बार बार आइडेंटिफाई करना चाहिए कि भाई आग क्यों लग रही है, और गवर्नमेंट को भी कुछ स्टेप है वो उठाना चाहिए। इसके बाद में बात आती है कि जो वार्निंग सिस्टम्स है गवर्नमेंट को वो भी लेके आने हैं। तो वार्निंग सिस्टम का है कि गवर्नमेंट को जब भी गर्मी का मौसम स्टार्ट होता है उस टाइम पे गवर्नमेंट को वार्निंग वगैरह अलर्ट वगैरह रखनी चाहिए ताकि जो भी प्रॉब्लम्स है उसको बारे में आइडेंटिफाई किया जा सके। इसके साथ ही टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी की तरफ भी हमें ध्यान देना चाहिए कि भाई नई टेक्नोलॉजी लेके आनी है ताकि फ्यूचर में अगर आग लग भी जाती है तो उससे निपटने के लिए जो हमारे पास वाहन व्हीकल्स वगैरह होने चाहिए ताकि हम उस आग को बुझा सकें। तो ये कुछ आर्टिकल्स के जो पॉइंट दिए गए हैं वो हमने यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश की है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट जो आर्टिकल आता है यहाँ पे वो आता है बेसिक साइंस के बारे में। इस आर्टिकल में डिस्कस किया गया कि देखो भाई बेसिक साइंस है ना वो हमारी एजुकेशन सेक्टर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यह भी जी एस थ्री में इंपॉर्टेंट है, इस आर्टिकल पॉइंट है, इस आर्टिकल के जो पॉइंट्स हैं उनका यूज़ है वो होगा। इसमें देखो सबसे पहले बेसिक साइंस का क्या कॉन्सेप्ट है वो हम देखते हैं। बेसिक साइंस का मतलब है कि हमें देखो जिस तरीके से हम यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी के एस्पिरेंट है, तो हमें क्या होता है, हमें बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर रखने होते हैं, बेसिक जो एनसीईआरटी वगैरह वो हमें क्लियर रखने होते हैं। सेम उसी तरीके की बात यहाँ पे की गई है कि हमारे जो बेसिक साइंस है, बेसिक जो नॉलेज है वो हमारा क्लियर होना चाहिए, तभी हमें एजुकेशन सेक्टर में आगे फायदा होने वाला था। अब बात यह आती है कि इंडिया का इसमें गवर्नमेंट कितना खर्चा करे वो यहाँ पे डिस्कस किया गया है। तो देखो आर्टिकल में बहुत सारा डाटा है वो डिस्कस किया गया है राइटर के द्वारा, तो वो तो हमारे लिए इतना काम का नहीं है, बस एक दो डाटा मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। राइटर मैंने सबसे पहले बात तो ये कह रहे हैं कि गवर्नमेंट है वो बेसिक सर्विस के ऊपर खर्चा बहुत कम करी है, बेसिक जो साइंस सॉरी बेसिक साइंस का जो खर्चा है वो बहुत कम करी है। देखा जाए तो जी डी पी का जीरो पॉइंट एट परसेंट खर्चा है वही हमारे देश में जो साइंस है, बेसिक साइंस है, बेसिक एरिया स्टडी के लिए खर्च किया जाता है, जो कि बहुत कम है। और इसको देखा जाए तो चाइना के अंदर खर्चा किया जाता है जी डी पी का अप्रोक्सीमेट दो परसेंट के आसपास। तो आप देख सकते हो कि इंडिया और चाइना में काफ़ी बड़ा गैप है। इसके बाद में बात ये आती है कि इंडिया में पर मिलियन जो यूथ है या पर मिलियन जो पॉपुलेशन है इसके ऊपर एक सौ छप्पन रिसर्चर्स हैं, मतलब एक सौ छप्पन लोग हैं वही रिसर्चर हैं एक सौ दस लाख लोगों के ऊपर। और वहीं देखा जाए तो चाइना के अंदर एक लाख लोगों पर एक हज़ार एक सौ तेरह लोग रिसर्चर हैं। तो देख सकते हो कि किस तरीके से इसमें ये भी डिफरेंस दिया गया। इसके बाद में कंपेयर किया जाता है यू एस ए से कि भाई यू एस ए वो अपनी जी डी पी का दो पॉइंट आठ परसेंट खर्च करता है बेसिक साइंस के ऊपर, और जबकि इंडिया खर्च कितना कर रहा है, इंडिया तो खर्च कर आपको देखा है जीरो पॉइंट एट परसेंट खर्च कर रहा है। और वहीं देखा जाए तो यू एस ए के जो रिसर्चर्स हैं उनकी संख्या है पर मिलियन वो है चार हज़ार दो सौ इकतीस, तो यू एस ए की तो काफ़ी ज़्यादा है। तो मैंने मेनली इंडिया को चाइना से कंपेयर किया गया कि देखो पॉपुलेशन भी काफ़ी ज़्यादा दोनों कंट्रीज़ की, उसके बाद भी इतना सारा गैप है वो आ रखा है, तो इंडिया को मतलब इस पर फोकस नहीं कर रहा है। और बाद में राइटर एक आश्चर्यजनक डाटा वो ये दे रहे हैं कि दो हज़ार सोलह में तो गवर्नमेंट ने हद ही कर दी, गवर्नमेंट ने जो खर्चा था ना उसको कम और कर दिया, गवर्नमेंट ने खर्चा कर दिया zero point six three percent. तो मतलब और कंट्रीज तो धीरे धीरे खर्चा बढ़ा रही है बेसिक साइंस की तरफ, बट इंडियन गवर्नमेंट ने तो खर्चा वो कम कर दिया है। इसके बाद में देखो राइटर ये कह रहे हैं कि गवर्नमेंट को क्या क्या स्टेप उठाने चाहिए, तो इसके बारे में ये बता रहे हैं कि देखो हमारे देश में एक बड़ी मतलब शर्मनाक बात है, काफ़ी क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं वो इस बात को कि केवल फिजिक्स के क्षेत्र में एक ही बार हमें नोबेल मिला था, वो भी रमन इफेक्ट के लिए सी वी रमन को, उसके बाद हमें आज तक कोई नोबेल भी नहीं मिला। तो मतलब हमारे देश में रिसर्च वगैरह को प्रमोट नहीं किया जा रहा है। अब देखो आप बेसिक ये चीज़ सोच सकते हो कि बड़े रिसर्चर्स वगैरह वो कैसे बनेंगे, अगर ओबियसली हम ग्राउंड लेवल पे स्टार्टिंग से जो बेसिक स्कूलिंग वगैरह है वहाँ पे हम साइंस वगैरह को ढंग से प्रमोट कर रहे हैं, उसके लिए प्रॉपर लाइब्रेरी वगैरह होती है स्कूल में, अगर उन सारी चीज़ों पर फोकस किया जाता है तो ही तो नए रिसर्चर्स वगैरह बनेंगे ना, I T I I T हुई चाहे I S C हुई या फिर कोई बड़े और इंस्टीट्यूट हुए वहाँ से। तो मतलब हमें स्टार्टिंग पे जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर फोकस करना होगा। इसके साथ ही जो एजुकेशन सेक्टर में जो कमियाँ हैं, जो जहाँ जहाँ जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है उन उन चीज़ों को हमें दूर है वो करना होगा। मेन बात यह है कि ग्राउंड लेवल पे हमें काम करने की ज़रूरत है, तभी सारी चीज़ों का समाधान है वो हो पाएगा। और हमारे देश के पास काफ़ी बड़ा ह्यूमन कैपिटल है, अगर हम इस ह्यूमन कैपिटल को अभी यूज़ नहीं करते हैं तो फिर ये हमारे लिए सरदर्द है वो बन सकता है। तो ये अभी हमारे लिए राइट टाइम है कि हम ग्राउंड लेवल पर काम करते हुए ह्यूमन कैपिटल को यूज़ करें और जो हमारे देश में बेसिक साइंस का कॉन्सेप्ट है उसको हम आगे लेके जाएँ और हमारे देश में जो रिसर्चर्स हैं या फिर रिसर्च एंड डेवलपमेंट के एरिया में एक तरीके से बूस्ट है, गति है वो आ सकती है। तो ये था कंप्लीट आर्टिकल जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया। अब देखते हैं नेक्स्ट आर्टिकल। नेक्स्ट जो आर्टिकल आज वो यहाँ पे आया है राउफ हकीम के बारे में, जो कि एक आर्टिकल सॉरी यहाँ पे इंटरव्यू प्रकाशित किया गया आज बुधवार के दिन वो प्रकाशित किया गया है। मैं लिए राउफ हकीम है, ये एक्चुअली श्रीलंका के जो अभी एक सिटी सिटी में वहाँ पे इमरजेंसी लगी थी कैडबरे, वहाँ की डिस्कस किया गया है कि जो कैडबरी सिटी थी, इस सिटी के जो मिनिस्टर हैं city and planning and water supply के, वो है राउफ हकीम, उनके साथ ही इंटरव्यू प्रकाशित किया गया है। तो देखो वैसे तो इसमें दो तीन पॉइंट है वो मैं बता देता हूँ कि क्या क्या यहाँ पे डिस्कस किए गए हैं। सबसे पहली बात इनमें ये की गई है कि भाई देखो आज के टाइम पे इमरजेंसी तो लगी है, उस चीज़ को यहाँ पे यहाँ पे डिस्कस किया कि कि ऐसे क्या कारण हो गए थे कि वहाँ पे इमरजेंसी लगानी पड़ी, क्यों दंगे हो गए थे, उसके रीजंस क्या हैं। तो ये ऐसा कह रहे हैं राउफ हकीम है कि भाई देखो आज के टाइम पे सीन ऐसा हो गया कि एक जो माइनॉरिटी क्लास होती है, माइनॉरिटी जो कम्युनिटी होती है ना, उसके खिलाफ क्या है फोबिया, मतलब एक डर है वो पैदा कर दिया जाता है। अब उसके खिलाफ जो डर पैदा किया जाता है वो ऐसी बात नहीं कि केवल श्रीलंका में ही है, वो डर है वो इंडिया में भी कई बार पैदा किया जाता है, यू एस ए में भी, मतलब सारी कंट्रीज़ के अंदर ही इस कॉन्सेप्ट को यूज़ है वो किया जाता है। मतलब बात ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि आज के टाइम पे कुछ पॉलिटिकल पार्टियाँ, कुछ ऐसे ग्रुप्स होते हैं वो कम्युनलिज्म या सांप्रदायिकता को क्या बढ़ावा देते हैं और सिर्फ और सिर्फ क्यों देते हैं, सिर्फ अपने थोड़े बहुत स्वार्थ को सिद्ध करने के लिए, और कहीं ना कहीं उसी की वजह से ये आग है वो धीरे धीरे बढ़ी थी, उसी आग को मतलब चिंगारी मिल गई और फिर एक बड़ी हादसा बड़े रूप के रूप में विकराल वो होती गई। अब देखो यहाँ पे बाद में ये बता रहे हैं कि जो वोट बैंक होता है उसके चक्कर में कई बार क्या पॉलिटिशियंस इस चीज़ का सहारा लेते हैं। जैसे कि इंडिया में भी आप देख सकते हो काफ़ी बार ऐसा होता है कि कुछ पॉलिटिशियंस हैं वो अगर जब भी कई बार इलेक्शन लड़ते हैं, अगर वो किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं तो वो क्या बोलते हैं, अगर हम सत्ता में आए तो हम इस कम्युनिटी के लिए करेंगे वो करेंगे। तो ऑब्वियसली वहाँ पर क्या हो रहा है, वहाँ पर ये हो रहा है कि हम हमारे देश को, हमारी सोसाइटी को क्या डिवाइड करें, दो भागों में डिवाइड करते हैं। अब ऑब्वियसली सोसाइटी डिवाइड हो रही है तो क्या होंगे, लोग आपस में लड़ेंगे कि नहीं नहीं अगर ये आएगा तो ये अगर मतलब ये सत्ता में आया तो हमारे लिए बेनिफिट होगा, क्या कहने ये सत्ता में आया तो हमारे लिए बेनिफिट होगा। तो दोनों क्या लोग आपस में लड़ने लग जाते हैं। तो उससे क्या होता है, उस चीज़ का फायदा पॉलिटिशियंस उठाते हैं। होता कुछ नहीं है, जबकि जो काम पहले से चलता है वही काम उस टाइम पे चल रहे होते हैं, बाद में भी वही होता है। बस सिर्फ ये होता है कि ताकि जो माइनॉरिटी क्लास है उनका ध्यान डाइवर्ट कर दिया जाए, उनको लड़ा दिया जाए। जिस तरीके से अंग्रेज लोग क्या करते थे, अंग्रेज लोग करते थे फूट डालो राज करो की नीति वाला कॉन्सेप्ट यूज करते थे, सेम वही कॉन्सेप्ट है वो आज के टाइम पे पॉलिटिशियंस है वो यूज कर रहे हैं। बस अंग्रेज चले गए हैं बट पॉलिटिशियंस में उनके गुण है वो आज भी रह गए और सेम वही हालात इंडिया में कंटिन्यू जारी रहे। ये बात मैं इंडिया के नज़रिए से बता रहा हूँ, बाकी सारी कंट्रीज में ही ऐसा होता है। और सबसे बड़ी बात आती है इस्लामोफोबिया की, कि देखो श्रीलंका में भी इस्लामोफोबिया उसका माहौल तैयार किया गया कि धर्म की आड़ में क्या है कि कई बार जो धर्म उसका मिसयूज है वो किया जाता है। ये हर बार जैसे कहीं भी कोई आतंकी हमला होता है तो हर बार क्या उसको इस्लाम से जोड़ा जाता है, जो कहीं ना कहीं गलत है, क्योंकि आतंकवादी का कोई धर्म मजहब कुछ नहीं होता है। आतंकवादी तो सिर्फ आतंकवादी होते हैं जिनका मेन काम होता है जनता की जनता को एक्चुअली परेशान करना, जनता को नुकसान पहुंचाना, तो वो कहीं ना कहीं किसी के लिए अच्छा नहीं हो सकता। देखो कोई भी धर्म है वो किसी के लिए नहीं कहता कि वो धर्म बेकार है, वो अच्छा है, वो बुरा है। सब कोई भी धर्म ऐसा नहीं होता है कि भाई वो उसके लिए बुराई करता है। धर्म सभी अच्छे होते हैं, उनमें कोई कमियां नहीं होती हैं, बस केवल कुछ लोग हैं वो उसका मिसयूज़ करते हैं जिनको पता नहीं होता है, या फिर वो केवल केवल अपनी रोटियाँ सेकना चाहते हैं, उसके चक्कर में वो इन चीज़ों का गलत फ़ायदा वो उठाते हैं। तो ये कुछ बेसिक पॉइंट थे जो हमने यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश की है। तो ये थे हमारी डिस्कशन, एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले आज हमने आर्टिकल डिस्कस किया वो क्या फ्रांस के बारे में, कि इंडिया और फ्रांस के रिलेशंस के बारे में, तो हमने सारे डायमेंशन वो यहाँ पे देखी। इसके बाद में हमने यहाँ पे डिस्कस किया कि हेल्थ सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर में क्या क्या है, कि भाई हेल्थ सेक्टर के अंदर मतलब हेल्थ हेल्थ सेक्टर है उसमें प्राइवेट इंडस्ट्री है वो लगातार आगे बढ़ती जा रही हैं, जबकि गवर्नमेंट इंडस्ट्री है वो लगातार पीछे हैं, क्योंकि गवर्नमेंट इस समय फोकस नहीं उठा रही है, जो कि अच्छी बात नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर बात आती है सोशल वर्क की तो गवर्नमेंट सेक्टर को ही आगे आना होगा, प्राइवेट सेक्टर सोशल वर्क के लिए काम है वो नहीं करता है। इसके बाद में बात आती है forest Fire की, कि forest Fire से किस तरीके से क्लाइमेट का नुकसान होता है और इसके लिए क्या क्या स्टेप है वो हमें उठाने हैं। इसके बाद हमने डिस्कस किया कि बेसिक साइंस और इस एजुकेशन का आर्टिकल डिस्कस किया कि भाई हमारे देश में ग्राउंड लेवल पे काम करने की जरूरत है, तभी हमारे देश की एजुकेशन की क्वालिटी वो बढ़ेगी और नए रिसर्चर्स हैं, नए जो नए आप बोल सकते हो कि रिसर्च एंड डेवलपर हैं वो आगे सामने आएंगे और उससे हमारे देश को काफ़ी ज़्यादा फायदा वो होने वाला है और नए साइंटिस्ट वगैरह भी सामने पैदा होंगे। अब इसके बाद में हमने लास्ट आर्टिकल डिस्कस किया वो क्या था राउफ हकीम, जो कि मिनिस्टर थे श्रीलंका में, minister of city planning and water supply के, और उनसे कुछ पॉइंट्स वो डिस्कस किए गए कि वहाँ पे कैसे क्या क्या रीजन हुए जिसकी वजह से इमरजेंसी लगानी पड़ी थी। तो उसमें जो दो तीन पॉइंट थे वो हमने यहाँ पे डिस्कस की। तो फिलहाल की डिस्कशन में इतना ही। Thank you very much for discussion.